स्वागत है दोस्तों आपका Confusion 9.2.11 में। दोस्तों फाइनली रेलवे ने स्कोर कार्ड जारी कर दिया गया है और अब जो इत, इतने दिन देर इंतज़ार करने के बाद आखिर में ये एक्टिवेटेड हो चुका है लिंक। और बहुत सारे छात्रों का कहना था कि जो मैं लिंक दे रहा था वो ओपन नहीं हो रहा है, लेकिन अब जो है वो ओपन हो जा रहा है, ठीक है। और बहुत सारे स्टूडेंटों ने और मैंने खुद भी बहुत सारे लोगों का चेक कर लिया है और सबका मार्क्स स्कोर कार्ड दिखा रहा है, अब कोई दिक्कत नहीं है। इसका लिंक जो है मैं अपने टेलीग्राम चैनल Confusion 9.2.11 में सेंड कर दिया है, वहाँ से आप लोग ओपन करके इसी पेज पे हो जाए आ जाएंगे। अब यहाँ पे भी कुछ लोग लॉगिन करते हैं तो सर्वर बिजी के कारण उनको प्रॉब्लम हो रहा है, तो वो भी हम बता देंगे कि उसको भी कैसे सॉर्ट आउट करना और कैसे आसानी से आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए मोबाइल मोड है, ठीक है। और जैसे ही ये जो मैंने लिंक दिया है उस पर क्लिक कीजिएगा, यही पेज सबसे पहले आएगा मोबाइल में, ठीक है। और मोबाइल में आने के बाद आप लोग क्या कीजिएगा कि यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ ओपन करके यहाँ पे लॉगिन कर लीजिएगा, ठीक है। लॉगिन कीजिएगा तो ऐसे अगर आ गया लॉगिन पेज में आपका एप्लीकेशन मोड में आ गया तो ठीक है, लॉगिन आपका हो जाता है तो ठीक है। अगर इस मोबाइल मोड में लॉगिन नहीं होता तो यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे सिंबल बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे मीनू में जाइएगा और मीनू में क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिएगा, इसको थोड़ा सा स्क्रॉल अप डाउन कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप मोड है, ठीक है। यहाँ पे डेस्कटॉप साइट है जो मैंने पहले से करके रखा है, तो ये डेस्कटॉप साइट आपका ये कर लीजिएगा, यहाँ पे टिक आउट चेक बॉक्स में टिक आउट कर लीजिएगा, तो फिर तब लॉगिन कीजिएगा तो आसानी से यहाँ पे आपका लॉगिन हो जाएगा। अब लॉगिन होगा तो ये देखिए यहाँ से जैसे ही आप लोग लॉगिन कीजिएगा, लॉगिन सा, सारा डिटेल्स फिलअप करके लॉगिन जैसे ही कीजिएगा तो उसके बाद जो नेक्स्ट पेज आएगा वो हम पेज आपको दिखा दे रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप पूरा दिखा दे रहे हैं कि कहाँ पे आपको स्कोर कार्ड मिलेगा। आपका सही होना चाहिए रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। उसके बाद लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद जो नेक्स्ट पेज ओपन होगा वो इस तरह से होगा। हाँ, तो ये जैसे पेज में आप लोग लॉगिन कीजिएगा, ठीक है। ये पेज में लॉगिन करने के बाद आपका कुछ इस तरह से पेज खुलेगा, इस तरह से कुछ पेज खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो पेज खुलेगा आप लोग ध्यान दीजिएगा कि ये जो पेज खुलेगा तो आप यहाँ पे जाइएगा, कैंडिडेट डिटेल्स के बगल में यहाँ पे ऑल लिखा रहेगा, ठीक है। तो इस ऑल पे देखिए एरो का साइन है, तो यहाँ पे आप लोग को टच करना है, यहाँ पे टच करना है। टच करने के बाद जो नेक्स्ट पेज जो खुलेगा वो हमारा कुछ इस तरह से खुल करके आएगा। ऑल जैसे ही कीजिएगा तो इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। ऑल कैटेगरी देखिए आ गया, उसमें आपका कैंडिडेट रिस्पॉन्स दिखाएगा और स्कोर कार्ड दिखाएगा। तो आपको ये स्कोर कार्ड पे टच करना है और जैसे ही ये स्कोर कार्ड टच कीजिएगा तो आपका कुछ इस तरह से स्कोर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और ये देखिए स्कोर कार्ड यहाँ से आ जाएगा और यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं एक एक करके, और कुछ जो आप लोग को लग रहा था कि किस किस जोन के कितना normalization करके बढ़ा है तो बहुत डिफरेंस है, ठीक है। हर जोन का अलग अलग डिफरेंस है और शिफ्ट वाइज भी बहुत डिफरेंस कर दिया गया है यहाँ पे।
तो यहाँ पे देखिए एक है इनका पटना जोन का है, ठीक है। पटना जोन में इनका देखिए कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 था, जिसमें से total number of question ignore किया गया है, तीन क्वेश्चन इग्नोर कर दिया गया है। तो इस तरह से टोटल वैलिड क्वेश्चन इनका 97 हो गया। थोड़ा सा मैं और जूम कर देता हूँ इसे, ठीक है। हम्म चलिए, तो 97 वैलिड हो गया, जिसमें से इन्होंने पचासी क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था और इनका number of question answer correct हुआ था इनका 18 क्वेश्चन, ठीक है। सॉरी, चौंसठ नंबर, चौंसठ क्वेश्चन इन्होंने सही किया और गलत किया है 18 क्वेश्चन। तो इस तरह से इनका रॉ मार्क्स हो गया आफ्टर डिडक्शन 58.0 और प्रो रेटेड स्कोर हो गया 59.79 और इनका देखिए normalization करके हो गया है 79.20765, यानी कि इनका जो normalization करके 20 नंबर यहाँ पे normalization कर दिया गया है और इनका सी बी टी टू के लिए सिलेक्शन में यस आ गया है, ठीक है। तो ये हो गया पटना जोन। इसी तरह से यहाँ पे पता चल गया कि कितना normalization हुआ। अब उसी तरह से आइए हम और जोन देख लेते हैं। तो यहाँ पे पटना का हमारा हो गया है, और देख लेते हैं कौन कौन सा जोन है। अब आइए रांची जोन में, ठीक है। तो रांची जोन में यहाँ पे देखिए, रांची जोन में देखिए क्या हुआ है कि देखिए टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 है, ठीक है, और total number of question ignore किया गया है तीन, तो इस तरह से वैलिड क्वेश्चन हो गया 97। इन्होंने अटेम्प्ट किया है 91 और इनका सही हुआ है 77 क्वेश्चन और गलत हो गया है 13 क्वेश्चन। तो रॉ स्कोर इनका बन गया है 72.66, तो प्रो रेटेड स्कोर हो गया 74.91 और यहाँ पे देखिए नॉर्मलाइज स्कोर हो गया है 83, ठीक है। तो यहाँ पे इनका केवल सात से आठ ही नंबर इनका बढ़ा हुआ है, ठीक है। मान के चलते हैं हम नौ नंबर, तो मतलब बहुत कम इनका नॉर्मलाइज करके हुआ है। तो यहाँ पे देखिए normalization बहुत कम किया गया है और इनका जो 83.026 नंबर ला करके भी इनका सिलेक्शन नो है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट जोन का आते हैं। <laughs> चलिए नेक्स्ट यहाँ पे अजमेर जोन है। अजमेर जोन का हम लोग देख लेते हैं कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 है, इग्नोर किया गया है दो, तो इस तरह से वैलिड क्वेश्चन हो गया 98 और इन्होंने नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है 82, ठीक है, और number of question answer correctly दिया गया है 64, ठीक, 64 नंबर इन्होंने करेक्ट किया है और 16 किया है गलत, 16 इन्होंने गलत किया है। इस तरह से इनका रॉ स्कोर जो हो गया है 58.66 और प्रो रेटेड स्कोर हो गया है 59.86। और देखिए normalization करके इनके साथ बहुत बड़ा धोखा किया है गया, केवल एक नंबर बढ़ाया गया है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा ये कैसे किया गया है कुछ समझ में नहीं आ रहा है। किसी में 20, पटना जोन में 20 नंबर, रांची जोन में 7 से 8 नंबर और ये अजमेर का जो है वो केवल और केवल 61 नंबर ही normalization करके बढ़ाया गया। तो ये बहुत बड़ा खेल खेला जा रहा है, ठीक है। normalization का इतना इतना गैप और इतना किसी में, तो इस तरह से करके छात्रों के साथ भी धोखा दिया गया है। अब ये पता नहीं चल रहा कि सिस्टम का प्रॉब्लम है, सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम है, कैसे क्या किया है।
शिफ्ट चलो ठीक है, हार्ड है, आसान है, लेकिन फिर भी एक नंबर किसी के normalization में, किसी के बीस नंबर normalization में, तो ये बहुत बड़ी दिक्कत यहाँ पे आ रही है छात्रों का। अब देखना ये है कि क्या आगे होता है। ऐसे पिछले दो बार से तो कुछ हुआ नहीं है, तो उम्मीद है कि इस बार भी ज़्यादा कुछ नहीं चेंज होगा। अब आइए चंडीगढ़ का, चंडीगढ़ का भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो चंडीगढ़ का अगर यहाँ पे हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे देखिए चंडीगढ़ में क्या किया गया, सौ क्वेश्चन है, दो इनवैलिड हो गया है, तो 98 क्वेश्चन वैलिड क्वेश्चन हो गया है। इन्होंने 79 क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, जिसमें इनका 60 क्वेश्चन सही हुआ और 18 क्वेश्चन गलत हो गया, ठीक है। तो इस तरह से इनका रॉ मार्क्स जो है चौवन नंबर है, प्रो रेटेड आ गया है पचपन, और पचपन नंबर आने के बाद इनका देख सकते हैं normalization करके 58.37 हो गया है। तो इसमें चंडीगढ़ वाला में देखिए केवल तीन नंबर बढ़ाया है, ठीक है, और इनका भी सेलेक्टेड लिस्ट में नो नंबर कर दिया है, यानी कि इनका सेलेक्ट नो है, सिलेक्शन इसका नहीं हो पाया है सी बी टी टू के लिए। तो आप देख सकते हैं केवल और केवल तीन नंबर यहाँ पे normalization से बढ़ाया गया है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट भी चंडीगढ़ है। यहाँ पे एक चीज़ और देख लें, इनमें कितना बढ़ाया गया देख लेते हैं, दोनों चंडीगढ़ का ही है। तो यहाँ पे देखिए 98 वैलिड क्वेश्चन इन्होंने सेवेंटी सिक्स अटेम्प्ट किया है और करेक्ट किया है 57, गलत किया है 18 क्वेश्चन, और इनका रॉ मार्क्स है 51 और pro rated score out of 100 में है 52, और यहाँ पे देखिए नॉर्मलाइज को स्कोर करके है 59। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे केवल और केवल छः नंबर सात नंबर बढ़ाया है, और इससे पहले वाले में हम लोगों ने देखा तीन नंबर बढ़ाया है, तो किसी में तीन किसी में सात, तो इस तरह से देखिए एक ही जोन में किस किस तरह से किया गया है। हो सकता है शिफ्ट अलग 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 हो तो इस वजह से भी हो सकता है, लेकिन चंडीगढ़ किसी किसी यहाँ जोन वाइज में ज़्यादा फ़र्क पड़ा है कि किसी जोन में ज़्यादा normalization किया है। भोपाल का मैंने आपको, अब मैं भोपाल का दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे भोपाल जोन का इनका है सौ क्वेश्चन और तीन इग्नोर कर दिया गया, तो 97 वैलिड क्वेश्चन हो गया। इसमें इन्होंने 83 अटेम्प्ट किया था, ठीक है, और इनका number of question answer correct हुआ है 64 और इनकरेक्ट हुआ है 17, ठीक है। तो इस तरह से इनका रॉ मार्क्स हो गया 58.33, pro rated score out of 100 हो गया है सिक्सटी नंबर, और इस तरह से normalization किया गया है 79। यानी कि देखिए इनका भोपाल जोन है तो 60 से सीधे 80 कर दिया गया है, तो यहाँ पे भी इनका 20 नंबर इंक्रीज किया गया है। यानी कि यहाँ पे जो इंक्रीजेशन किया गया है, normalization किया गया है, वो जोन वाइज नहीं किया गया है बल्कि शिफ्ट वाइज किया गया है, ठीक है। तो एक चीज़ तो यहाँ पे समझ में आ गया कि ये शिफ्ट वाइज यहाँ पे normalization किया गया है। जैसे रांची का भी देखिए 20 नंबर सेम यही पैटर्न था, उनका चौंसठ सही था, अठारह गलत था, उनमें भी बीस क्वेश्चन normalization किया गया था बीस नंबर, और यहाँ पे भोपाल में भी है सेम है, लेकिन इनका भी बीस नंबर normalization किया है। तो इस वजह से शिफ्ट दोनों का सेम था, इस वजह से ये क्वेश्चन भी सेम था, तो इस वजह से उनका normalization शिफ्ट वाइज कर दिया गया है। तो ये पूरा डिटेल हम लोग के सामने निकल करके आ गया। और देखते हैं सिलीगुड़ी का।
सिलीगुड़ी का जो है यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं सौ में दो क्वेश्चन इग्नोर कर दिया गया तो 98 बच गया। 98 में से 92 इन्होंने अटेम्प्ट किया है, जिसमें 68 सही हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हम जूम कर देते हैं, आप लोग देख सकते हैं 68 सही हुआ है, ठीक है। अब देखिए 68 सही हुआ है, 23 गलत हुआ है, तो इनका रॉ मार्क्स जो है वो 60 है और pro rated score out of hundred यहाँ पे 61 हो चुका है। और उसके बाद देखिए नॉर्मलाइज करके यहाँ पे 67 कर दिया गया है, यानी इनको केवल छः नंबर बढ़ा दिया गया है, ठीक है। और छः नंबर सिलीगुड़ी जोन है और इनका भी सिलेक्शन नो यहाँ पे दिखा रहा है। तो इस तरह से करके बहुत सारे छात्रों को पहले ही छाड़ दिया गया है। और अब आप लोग देख सकते हैं कि बहुत सारी आवाज़ें उठने लग गई हैं। और रेलवे जो क्या है कि अपना जिस तरह से सरकार जिस तरह से चाल चलती है आ, उस तरह से चाल चलना शुरू कर दिया। उन्होंने बता रहा है, बार बार बता रहा है कि हमने साढ़े सात लाख बीस गुना लिया है, बीस गुना स्टूडेंट छात्रों को लिया है, लेकिन जो उन्होंने जो धोखेबाजी की है वो अब सभी छात्र समझ गए हैं। तो इस वजह से अब आ, उन, उसका जो चाल था रेलवे का वो सब लोग समझ चुका है। वो बीस गुना बोल बोल के आपको मतलब छात्रों को तो पता ही है कि क्या कर रहा है। बीस गुना एक्चुअली में वो नहीं है, दो या तीन गुना ही लिया है, ठीक है। और सबसे बुरा हाल तो ट्वेल्थ वाले के साथ किया है, केवल गिने चुने लोगों का ही ट्वेल्थ वाले का सिलेक्शन हुआ है, बाकी किन्हीं का सिलेक्शन नहीं हुआ है ट्वेल्थ वालों का, चाहे वो क्यों ना अस्सी नंबर पचासी नंबर लाए हुए हों। आप लोगों को मैंने दिखा दिया इसमें। तो जैसा कि होता है अक्सर क्या होता है कि हम लोग जिस फील्ड से हैं, मान लीजिए हम लोग स्टूडेंट हैं तो हम लोग रेलवे का एग्ज़ाम दिए हैं, तो हम लोग को पता चल रहा है कि हम लोग के साथ क्या धोखा किया गया है। लेकिन सामने वाला क्या बोलेगा कि सामने वाला बोलेगा कि इसका नहीं हुआ इसलिए ये लोग चिल्ला रहे हैं, ठीक है। तो ये हर किसी के साथ होता है। किसान आंदोलन भी था तो उन लोग समझ रहे थे कि उन लोग के साथ क्या धोखा किया गया है लॉ में, इस वजह से उन लोग विरोध कर रहे थे। हम लोग को नहीं पता था तो इसलिए हम लोग उनको आतंकवादी बोल रहे थे। अब वही चीज़ अब हम लोग के साथ हो रहा है, हम लोग को पता है कि एक्चुअली में क्या है, सामने वाला नहीं जान रहा है, तो अब सामने वाला हो सकता है कि स्टूडेंट को आतंकवादी बोले, चाहे जिस तरह से भी ट्रोल करे, ट्रोल होना ही, क्योंकि हम लोग भी करते हैं उसी तरह, छात्र भी हैं, फिर भी हम लोग दूसरे को नहीं समझते, तो दूसरे जब अपने आवाज़ का हक उठाते हैं तो हम लोग उसको ट्रोल करते हैं। अब वो लोग क्या होगा कि अब छात्रों को ट्रोल करेंगे। तो ये सिलसिला आपस में ही चलते रहता है और इसी का फ़ायदा सरकार उठाती है। और इसी तरह है मनमर्जी उन लोग भी सामने रह कर भी इतना आ, मतलब सीना तान करके अगर ये स्कैम किया जा रहा है लाइव, तो आप समझ सकते हैं कि सरकार का कोई मंशा नहीं है कि इसको चेंज करेगा। और एट्टी परसेंट चांस है कि शायद चेंज ना करे, ठीक है। हो सकता है चेंज कर भी दे, क्योंकि चुनाव का माहौल है, अगर स्टूडेंट माहौल बनाएंगे तो हो सकता है कि चुनाव में जीतने के लिए स्टूडेंट का पक्ष रखते हुए अगर चेंज कर सकता है चुनाव को देखते हुए, लेकिन ऐसे ज़्यादा संभावना है कि नहीं करेगा, ठीक है। तो इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। आगे फिर से अगर कुछ नया अपडेट आएगा तो ही मैं अब वीडियो बनाऊंगा। अब तो सब कुछ क्लियर हो गया, आप लोग अपना स्कोर देख लें, सब कुछ देख लें, डिटेल देख लें। अब इसका चर्चा हम ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि जिनका सी बी टी टू हुआ है उनको तैयारी भी करना है और B P S C C D P O का भी तैयारी करवाया जा रहा है।
तो जो है जो है सो अगर आप लोग को साथ देना है, जिनका सिलेक्शन हुआ है वो लोग भी साथ हैं, अगर आवाज़ उठाना है तो वो लोग भी आवाज़ उठाएंगे, ये तय है। चलिए इस वीडियो को हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। इस वीडियो इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।